आज हम पढ़ेंगे swar sandhi और उसके प्रकार। swar sandhi के पांच प्रकार होते हैं और इन पांचों प्रकारों को आप स्कूल से पढ़ते आ रहे हैं, लेकिन एक्चुअल में आपको ये अच्छी तरह से पता है कि एग्ज़ाम्स में हमसे गलतियां हो जाती हैं, तो उन्हीं गलतियों का समाधान लेके मैं आज आपके पास आया हूँ। चलिए देखते हैं आज हम इसे किस प्रकार से पढ़ेंगे। सबसे पहले हम इसमें देखेंगे कि swar sandhi के जो अलग-अलग प्रकार हैं उनमें वर्णों का सहयोग किस प्रकार से होता है, उसको हम बिल्कुल एक नए तरीके से देखेंगे, क्योंकि बुक्स में लंबी चौड़ी परिभाषा के साथ होता है, उसमें अ आ इ ई स्वर जो होता है उसमें बहुत कन्फ्यूज़न होता है कि कौन किसके साथ मिलेगा, पहले कौन आएगा, बाद में कौन आएगा। तो इस चीज़ का कॉन्सेप्ट जो है उसको आज हम समझने वाले हैं। इनके प्रकारों में जो दीर्घ swar sandhi और वृद्धि swar sandhi है, दोनों में बच्चों को कन्फ्यूज़न होता है, तो इस कन्फ्यूज़न को आज हम दूर करेंगे। फिर हम देखेंगे री वर्ण के साथ sandhi किस प्रकार से और कहाँ-कहाँ होता है। आगे मैं आपको समझाऊंगा कि री वर्ण के साथ दो प्रकार की sandhi होती है, एक तो होता है गूढ़ swar sandhi और दूसरा होता है यण swar sandhi. लेकिन दोनों में री से अर कैसे बनता है उसमें कंफ्यूजन होता है, तो उसको भी हम आज क्लियर करने वाले हैं। फिर हम देखेंगे यण swar sandhi और अयादि swar sandhi के अंतर को और उसको समझने की कोशिश करेंगे कि दोनों में क्या बेसिक डिफरेंस है। तो इन सब पॉइंट्स को समझने वाले हैं। swar sandhi और उसके प्रकारों को समझने के लिए हमको स्वर में से सिर्फ ग्यारह स्वर की ज़रूरत पड़ेगी। जो अम और आहा होता है वह आयोग वा होता है, तो उसकी ज़रूरत यहाँ पर नहीं पड़ने वाली है। इस पूरे क्लास के बाद आप इतनी ही आसानी से इतनी कम जगह में रिवाइज कर पाएंगे और पांचों प्रकार को, चाहे दीर्घ swar sandhi हो, वृद्धि swar sandhi हो, गूढ़ swar sandhi हो, यण swar sandhi हो या अयादि swar sandhi हो, एक ही जगह एक ही पॉइंट में लिखकर रिवाइज कर पाएंगे और एग्जाम टाइम में आपका जो कॉन्सेप्ट है वो एकदम क्लियर रहेगा। शुरू करते हैं आज का क्लास। इससे पहले कि हम sandhi के प्रकारों को समझें, कुछ सामान्य जानकारी आपको होनी चाहिए जो कि आपको पहले से पता होगा, लेकिन फिर भी मैं आपको एक बार फटाफट रिवाइज कर देता हूं, क्योंकि इसमें क्या है आपको आगे समझने में आसानी होगी। तो देखिए, जो ग्यारह स्वर हमने लिए थे उन ग्यारह स्वरों को मैंने क्या किया है, ग्रुप में डिवाइड कर दिया है। इन ग्रुप में दो दो वर्ण हैं या दो दो स्वर हैं, से लेकर री तक जो स्वर है उसको कहते हैं मूल स्वर, और ए से लेकर औ तक जो स्वर है उसको बोलते हैं संयुक्त स्वर। संयुक्त स्वर इसलिए बोलते हैं क्योंकि यह दो स्वरों के मेल से बनता है। ये आगे हम समझने वाले हैं sandhi में भी, और इससे पहले मैंने जो varn vichar है उसमें भी बहुत अच्छी तरीके से समझाया है, तो आप एक बार उस वीडियो को भी देख लीजिएगा।
ऊपर आई बटन पर मैंने उसको डाल रखा है और साथ ही डिस्क्रिप्शन में भी उसका लिंक दिया हुआ है। ये वीडियो देखने के बाद आप वो भी देखिएगा तो आपको वो जो उच्चारण का स्थान वाला जो कॉन्सेप्ट है उसमें बहुत अच्छी तरीके से समझ में आएगा। वहाँ पर मैंने संयुक्त स्वर कैसे बना है ये भी मैंने आपको अच्छी तरह से बताया हुआ है। इसके साथ ही सामान्य जानकारी में थोड़ा सा ये देख लेते हैं कि sandhi आखिर होता क्या है। तो sandhi में क्या होता है, जो शब्द होता है यदि हम उसको विच्छेद करते हैं, अलग अलग करते हैं, तो उसमें दो पद बनता है। पहले पद को प्रथम पद बोलते हैं और दूसरे पद को द्वितीय पद या उत्तर पद कहते हैं। प्रथम पद और द्वितीय पद के वर्णों के मेल से एक विकार उत्पन्न होता है या एक परिवर्तन होता है या दो वर्ण मिलकर एक नए वर्ण का निर्माण करते हैं। इस प्रकार से जो घटना होती है उसको हम sandhi कहते हैं। जैसे कि यहाँ पर एग्जाम्पल है, मैंने दिया हुआ है मत और अनुसार। मत जो है प्रथम पद है और अनुसार जो है द्वितीय पद है। तो प्रथम पद का अंतिम वर्ण है अ और दूसरा पद का शुरुआत का जो वर्ण है वह अ है। तो अ और अ जब मिल जाते हैं तो अ बन जाता है। इसीलिए मत धन अनुसार बराबर हो जाता है मतानुसार। ये आप जानते हैं, फिर भी मैंने आपको एक बार रिवाइज कर दिया है। पहला प्रकार है दीर्घ swar sandhi. दीर्घ swar sandhi में आपको केवल मूल स्वरों की ही आवश्यकता होगी। मूल स्वर अ, आ, ई ई, उ ऊ। जैसे कि मैंने आपको बताया था कि ये जो ग्रुपिंग किया गया है ये सवर्णों का किया गया है या सजाती वर्णों का किया गया है। ये एक सजाती हो गया, दूसरा सजाती हो गया, तीसरा सजाती हो गया, मतलब सवर्ण हो गया, ये सवर्ण हो गया, ये सवर्ण हो गया। तो इसमें एक ह्रस्व है, दूसरा दीर्घ है। तो दीर्घ swar sandhi में प्रथम पद का जो अंतिम वर्ण होगा वह भी उसी जाति का होगा और द्वितीय पद का जो प्रथम वर्ण होगा वह भी उसी जाति का होगा। मतलब अ या आ ही होगा। इसके साथ अ, आ के साथ ई ई या उ उ नहीं होगा, बल्कि अ जाति के साथ अ जाति का ही वर्ण होगा, या तो आ होगा या फिर आ होगा। परंतु इसका जो रिजल्ट होगा, परिणाम जो होगा, वह हमेशा दीर्घ होगा। उसी प्रकार से यदि हम देखें ई जाति में, तो यहाँ भी एक ही जाति के वर्णों का संयोग होगा और रिजल्ट हमेशा क्या होगा, दीर्घ होगा। उसी प्रकार से उ जाति में भी देखें या उ सवर्ण में भी देखें तो परिणाम हमेशा उ होगा, भले ही मेल छोटा उ का और बड़ा उ का पहले या बाद में हो। आप कह सकते हैं सजाती स्वरों या सवर्णों में किसी भी जोड़े का कोई भी मेल हो, परिणाम हमेशा उसी जाति का दीर्घ होगा और इसी कारण इसका नाम पड़ा है दीर्घ swar sandhi. जैसे कि मैंने आपको एग्जाम्पल यहाँ पर साइड में दिया हुआ है, आप देखेंगे यहाँ पर मतानुसार जो मैंने पहले बताया था दीर्घ swar sandhi का एक उदाहरण है। यहाँ पर, यहाँ पर अ है, यहाँ पर अ है, अ और आ, तो रिजल्ट क्या हुआ, आ। यहाँ पर देखेंगे देवालय में यहाँ अ है, यहाँ आ है, दोनों का रिजल्ट क्या हुआ, आ। मैंने जैसे पहले आपको बताया कि वर्ण चाहे अ पहले आए या आ पहले आए या दोनों आ हो या दोनों अ हो, कोई फर्क नहीं पड़ता, रिजल्ट हमेशा क्या होगा, उस जाति का दीर्घ होगा। यहाँ भी आप देखेंगे ई वाली जाति में, ई सवर्णों में हमेशा दीर्घ ही रिजल्ट आएगा, चाहे पहले कोई भी हो या बाद में कोई भी हो या दोनों सेम हो या दोनों अलग अलग हो। ऊ जाति में भी ठीक उसी प्रकार से रिजल्ट हमेशा दीर्घ ही होगा, इस कारण से इसका नाम पड़ा दीर्घ swar sandhi. अब आते हैं गूढ़ swar sandhi. गूढ़ swar sandhi में हमारा मेन काम क्या है, अ या आ के साथ जब अलग अलग जातियों के वर्णों से संयोग होगा तो रिजल्ट क्या आएगा, ये हम देखने वाले हैं। मतलब यह है कि जो पहला पद होगा उसका अंतिम वर्ण हमेशा अ या आ होगा और दूसरे पद का जो प्रथम वर्ण होगा वह किसी और जाति का या असवर्णक होगा, जैसे ई ई हो या उ उ हो या री हो, तब क्या होगा। देखिए सबसे पहले अ और आ का संयोग यदि हम ई या ई के साथ करें, मैंने एक साथ ग्रुप में किया हुआ है, चाहे ई हो चाहे बड़ा ई हो, दोनों का रिजल्ट जब दोनों मिलेगा तो दोनों का रिजल्ट जो है वह क्या होने वाला है, तो दोनों का रिजल्ट हमेशा क्या होगा, ए होगा। देखिए उसी चीज़ को मैंने यहाँ लिखा हुआ है, अ जाति से ई जाति के संयोग से हमेशा ए बनेगा, मतलब अ या आ होगा प्रथम पद में और द्वितीय पद में ई या बड़ी ई, कोई भी हो, दोनों को संयोग से हमेशा रिजल्ट क्या मिलेगा, ए ही मिलेगा। अब देखते हैं अ और आ के साथ यदि उ वर्ग का यदि कोई वर्ण मिले तो रिजल्ट क्या होगा। पहले पद में तो निश्चित रूप से आपको पता है अ या आ ही होगा, अ या आ के साथ दूसरे पद का जो प्रथम वर्ण होगा वो उ या बड़ा उ होगा, तो उसका रिजल्ट क्या होने वाला है, रिजल्ट हमेशा आपको मिलेगा ओ। इसी चीज को मैंने यहाँ लिखा हुआ है, अ जाति से उ जाति के संयोग से हमेशा ओ बनेगा। अब देखते हैं अ या आ का री से मिलन होगा या मेल होगा, जो विकार होगा या परिवर्तन होगा वह री का अर हो जाएगा। एग्जाम्पल्स आपके बुक में हैं, आप उसको अच्छी तरह से देखिएगा, एक बार ये कॉन्सेप्ट समझ लीजिए, उसके बाद एग्जाम्पल्स आप देखते रहिएगा। एग्जाम्पल्स यदि देता रहूँगा तो काफ़ी लंबा हो जाएगा। मेरा मकसद वही रटी रुटाई या पुरानी परंपरा से पढ़ाने का नहीं है, मेरा मतलब है आपको सिर्फ अच्छी तरीके से दिखाने का, आपका कॉन्सेप्ट क्लियर करने का, आपको विजुअलाइज करने का। जितना जल्दी आप विजुअलाइज कर पाएंगे वे चीज़ें आपको याद रहेगी हमेशा के लिए हमने क्या किया था और ये डायग्राम कैसा दिख रहा है, ये आपको याद रहेगा तो आप कभी कंफ्यूज नहीं होंगे। गूढ़ swar sandhi में क्या होता है हमने देखा, प्रथम पद में हमेशा अ या आ होगा, हम अ या आ के साथ बाकी अलग अलग वर्णों को मिला रहे हैं तो गूढ़ swar sandhi में हम री तक मिलाते हैं।
अ या आ से ई वर्ग मिलेगा तो ए बनेगा, अ या आ से उ वर्ग बनेगा, मेल होगा तो बनेगा ओ, और अ या आ से री जब मेल होगा, री का मेल होगा तो रिजल्ट हमेशा क्या आएगा, अर। ये हो गया आपका गूढ़ स्वर sandhi. अब चलते हैं वृद्धि स्वर sandhi. हमने देखा गूढ़ स्वर sandhi में हमने क्या देखा था, गूढ़ स्वर sandhi में अ के साथ हमने मेल कराई ई ई उ उ और री तक का। यहाँ पर मैंने एक लाइन खींच रखी है आपको ये समझाने के लिए, गूढ़ स्वर sandhi में इतने तक का ही मिलन होगा, रिजल्ट भले ही इधर का आए, संयुक्त स्वर आए, लेकिन मेल सिर्फ इतने का ही होगा। और पहले मैंने आपको बताया था ये संयुक्त स्वर कहलाते हैं। संयुक्त इसलिए क्योंकि इन दो वर्णों के संयोग से संयुक्त होने से रिजल्ट मिलता है, इसीलिए ये संयुक्त स्वर कहलाते हैं। ये वाला जो कॉन्सेप्ट है ये आपका क्लियर हो गया कि दो वर्णों के संयोग से जो स्वर बनते हैं वो संयुक्त स्वर कहलाते हैं, और कैसे संयोग हुआ हमने गूढ़ स्वर sandhi में उस चीज को हमने देखा। अब आते हैं वृद्धि स्वर sandhi. यहां तक हम मिलन करवा चुके थे, मेल करवा चुके थे अ के साथ। अब हम यहाँ पर अ और आ का मेल जो है वह ए या ए के साथ या इस ग्रुप के साथ करवाने वाले हैं। जब अ या आ का मेल ए ग्रुप के साथ होगा तो रिजल्ट हमेशा ए ही होगा। जैसे कि दीर्घ में हुआ था, दीर्घ स्वर sandhi में हमने क्या देखा था, सजाती स्वरों का ही मेल हुआ था वहां पर, है ना, यहाँ पर, यहाँ पर और यहाँ पर, तो हमेशा दीर्घ बनता था। लेकिन यहाँ पर हम एक जाति के वर्ण से, मतलब अ या आ से सबका मुलाकात करवा रहे हैं। यहाँ से री तक हो चुका था, अब हम अ वर्ग का ए वर्ग से मेल करवा रहे हैं। जब अ का ए वर्ग से मेल होता है तो रिजल्ट हमेशा दीर्घ ही होता है, ये आपको याद रखना है। इसलिए यहाँ पर वृद्धि स्वर sandhi है, हमेशा वृद्धि होता है, मतलब मात्रा का वृद्धि होता है। ए के बाद ए, मात्रा एक मात्रा का वृद्धि हो गया। इसी चीज को मैंने यहाँ लिखा है, अ जाति से ए जाति के कोई भी युग्म से संयोग हो, रिजल्ट हमेशा ए ही बनेगा। अब अ या आ का हम मेल करवाएंगे ओ और औ से, तो जैसे ए वर्ग के साथ हुआ था ठीक वैसे ही ओ और औ से भी होगा। अ या आ का मुलाकात या मेल ओ और औ से हो तो रिजल्ट हमेशा औ ही बनेगा, मात्रा की वृद्धि हो जाएगी और यही कहलाता है वृद्धि स्वर sandhi. यहाँ पर मैंने लिखा है अ जाति से ओ जाति के कोई भी युग्म से संयोग से हमेशा औ ही बनेगा, मात्रा की वृद्धि ही होगी, तो यह कहलाता है वृद्धि स्वर sandhi. ठीक है, अभी तक हम क्या कर रहे थे, अ वर्ग का ही सबसे मेल करवा रहे थे। ई ई उ ऊ और री तक का जो मेल हुआ वो गूढ़ स्वर sandhi कहलाया, और ए वर्ग और अ वर्ग के साथ जो मेल हो रहा है वो वृद्धि स्वर sandhi कहला रहा है। ये हमने समझ लिया। अब चलते हैं हम दो अंतिम प्रकारों पर, एक यण स्वर sandhi और दूसरा अयादि स्वर sandhi. इसको हम एक ही स्लाइड में पढ़ने वाले हैं ताकि दोनों का अंतर आपको समझ में आए कि क्या हो रहा है। देखिए, अ का प्रथम जो वर्ण था, प्रथम जो पद था उसमें अ या आ का संयोग हो चुका है पहले। अब अ या आ वाला कहानी खत्म हो चुका है। अब हम शुरू करेंगे ई या ई से। तो प्रथम शब्द का अंतिम वर्ण ई या ई हो और उसके साथ कोई भी असवर्ण जुड़े, असवर्ण मतलब ई या ई के अलावा कोई भी हो, तो रिजल्ट हमेशा क्या होगा, यह होगा। कहने का मतलब यह है कि यदि प्रथम पद का अंतिम वर्ण ई या ई हो और द्वितीय पद का प्रथम वर्ण असवर्ण हो, मतलब ई या ई ना हो, इसके अलावा और कोई भी हो, तब रिजल्ट हमेशा यह होगा या विकृत होकर वह यह बन जाएगा। उसी प्रकार से उ या उ के साथ कोई भी असवर्ण हो तो उसका रिजल्ट हमेशा क्या बनेगा, वह बनेगा। ई या ई का यह बना था, वैसे यहाँ पर उ या उ का व बन जाएगा या व में परिवर्तन हो जाएगा। अब देखते हैं री के साथ हमने क्या देखा था गूढ़ स्वर sandhi में, आ का मिलन री के साथ हो रहा था, मतलब प्रथम शब्द में आ आ रहा था और द्वितीय शब्द का प्रथम वर्ण री आ रहा था। यहां पर उसका जस्ट उलट है, यहां पर प्रथम शब्द का अंतिम वर्ण री आ रहा है और द्वितीय शब्द का प्रथम वर्ण आ आना चाहिए। मतलब वहां पर आ का मुलाकात री से हो रहा था, यहाँ पर री का मुलाकात यहाँ भी अर ही बनेगा। मतलब दोनों जगह आप समझ गए हैं। लेकिन यण और गुण में अंतर ये है कि गूढ़ स्वर sandhi में अ पहले होता है और यण स्वर sandhi में री पहले होता है। रिजल्ट आना क्या है, अर ही आना। अगला जो है अयादि स्वर sandhi है। अयादि स्वर sandhi में हम देखेंगे ए वर्ग और ओ वर्ग का संयोग किसी और के साथ हो तब क्या बनेगा, ए के साथ या ए के साथ यदि कोई भी असवर्ण हो तो इसका रिजल्ट दो तरीके से बनेगा, ए का बन जाएगा ए और ए का बन जाएगा आय। ठीक है, उसी प्रकार से ओ और औ का मुलाकात या मेल किसी असवर्ण के साथ हो तो परिवर्तन क्या होगा, ओ का हो जाएगा औ और औ का हो जाएगा औ।
ये कहलाता है अयादि स्वर sandhi. अंतर आप समझ पाए होंगे। ये इमेज एक बार आप देखेंगे ना तो आपके दिमाग में ये छप जाएगा, आप कभी कंफ्यूज नहीं होंगे।